नौईडा के सेक्टर 29 में हर रोज दो घंटे की ये ये रसोई अपना दर्वाजा खुटती है सिर्फ 5 रुपे दाल, चावल, सबजी, अचार और प्यार से भरी धाली से लोगों का पेट भरने के मकसद को पूरा करती है बोजन कोई भी खिला सकता है, लेकिन जरोरत मंदों को अच्छा भोजन उपलब कराना ये दादी की रसोई का एक मकसद है पांच रुपे में किसी का पेट बड़ा अराम से भड़ जाता है पांच रुपे इसलिए रखेगी आदमी का सवभीवन जिन्दा रहना चाहिए तो कि उसे कॉन्फिटेंस आता है फांच रुपे में वो और सबजी देना जारा सी, थोड़ा सा चार दीजे हमारे हाँ स्वीपर्स आते हैं, माली आते हैं, ड्राइवर्स आते हैं, हो सकता उसका मालिक भी उसके पीछे खड़ा हो जो लाइन में लग गया, उसे भोजन देना है, उससे एक इकुलेटी की भावना आजाती है फैमिली का अगर सपोर्ड नहीं होता तो यह कुछ चली नहीं सकता था, मम्मी तो विलकुल हमारी गबर सिंग स्टाइल होती है, कितने आदमी थे, आज रोज आके बूछती है, कितने आदमी न खाना काया शुरुआत कम से ही करी, धीरे-धीरे करके सो बड़े, फिर डीर सो, दो सो, अब चार सो, पाइट सो लोग हो गया है सब ने पाइटिपेट करा हूँ, सब जीवाला भूला साब, मैं आपको मंटी के रेट देना चाहता हूँ, अब वहां के रेट और यहां के रेट में तो बहुत बड़क है तो हम चीफ रेट लगा देते हैं उनके लिए, वो समास सेवा करते हैं, तो हम भी सयोग कर देते हैं तो इस तरह से हमने देशीगी डालना शुरू कर दिया, उसके अंदब छोका आम आदमी की बसकी बात नहीं है, जो ये इतना अच्छा का ना खा सकता है, पहुँचे पहें इसमें कई एक प्रकार की सब्गी होती है, जरपे भी नहीं बन पाता है स्वाद घर जैसा ही है, इसलिए मैं खीचे चलाता हूँ, हम तो देख नहीं पा रहे, लेकिन मैं सुना हो कि गंगा सुपिं के बाहर से भी आतने खाने के लिए अपनी शादी सेलिब्रेट करने के लिए एक दिन की मील का घर्चा कॉंट्रिब्यूट किया है अच्छल सेलिबरेशन ओफ हापिनेस इस दिस जब वहाँ कि चेहे की खुशी देखते है नँच्प्रस निहीं गर सकते हैं कि आंखों में आशो आजाते हैं बुलें बैसे भी चलाते रोगें आप मैं जब तक पांच रूपर का सिक्का सरकार बंद नहीं कर रही है तब तक रेट हमारा पांची रूपर रहेगा तुम चिंता ही मत करो हम अपनी जिम्मेदारी पूरी कर चुके हैं अब समाज को लोटाने का वक्ता है इसे करने के लिए आदमी का पैशन होना चाहिए मैं एंजॉय करता हूँ इसलिए करता हूँ रजनीगंदा पर्ल्स अनूप खन्ना जी के समाज के लिए किये गई योगदान का सम्मान करता है उनके द्वारा शुरू की दादी की रसोई की अक्छाई की चमक ही है जो उन्हें पर्ल्स उफ एंग्या बनाती है